दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम AajKiBaat के साथ मैं Urmilesh. आज सुबह कुछ देर के लिए मैंने टेलीविज़न चैनलों को खोला, स्टूडियो आने से जस्ट पहले, तो देखा चैनलों पर Rahul Gandhi की पदयात्रा को लेकर केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री की सिफारिश पर झांझां मची हुई है। Congress पार्टी और BJP के प्रवक्ता सुबह से ही टेलीविजन चैनलों पर उलझे हुए हैं। देश की सारी समस्याएं एक तरफ और Congress और BJP की पदयात्रा को लेकर झांझां एक दूसरी तरफ। मसला क्या है साहब? मसला यह है कि केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर मनसुख Mandaviya ने तीन सांसदों के हवाले यह सिफारिश कर डाली है कि Rahul Gandhi को अपनी पदयात्रा के दरमियान जो लोग उनके साथ चल रहे हैं उन सबका कोरोना के बारे में उनको सचेत किया जाए, कोरोना प्रोटोकॉल का कड़ाई से पालन किया जाए, सबकी जांच पड़ताल की जाए और यात्रा में शामिल होने से पहले और यात्रा में शामिल होने के बाद उनको आइसोलेट भी रहना चाहिए, यानी लोगों के बीच में नहीं जाना चाहिए। इस तरह की बहुत सारी सिफारिशें जो आमतौर पे हमने कोरोना की पहली और कोरोना की जो दूसरी लहर थी, जिसको कहा गया कि दूसरी को तो खैर बहुत ही खतरनाक माना गया और सही बात भी है, आंकड़े भी इसी बात की तस्दीक करते हैं, तो उस तरह की गाइडलाइंस जो है उन्होंने सुनाई। अब सवाल इस बात का है कि जो पदयात्रा के लिए गाइडलाइन ये सुनाई गई है, ये तो देश में और कहीं नहीं, गुजरात के चुनाव में नहीं दिखी जहां हजारों की लाखों की सभाएं की गई नेताओं की, जहां पर पदयात्रा तो नहीं लेकिन रोड शो निकाले गए और पदयात्राएं भी कुछ कुछ दूर के लिए हुई। स्वयं Congress पार्टी की पदयात्रा हुई। अभी राजस्थान में जनाक्रोश जो उनकी यात्रा हुई है भारतीय जनता पार्टी की, तो ये ऑल ऑफ सडन क्यों? तो दोस्तों इसके लिए एक बहाना मिला है कि हिमाचल के मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू जो हैं उनको covid 19 यानी कोरोना से उनको संक्रमित पाया गया है। वो हाल में दिल्ली में थे और दिल्ली में प्रधानमंत्री जी से मिलने से पहले एक औपचारिकता वश उनकी जांच कराई गई और जांच जब हुई तो पता चला कि वो इन्फेक्टेड हैं। हालांकि उनको कोई लक्षण नहीं थे, उनको कोई लक्षण नहीं थे। तो ऐसी स्थिति में एक घटना से पूरे के पूरे पदयात्रा के बारे में ये निष्कर्ष या नतीजा निकालना कितना सही है, कितना गलत है, ये वैज्ञानिक तय करेंगे, ये एक पत्रकार का मसला नहीं है। लेकिन मेरा ये कहना है कि सुक्खू साहब अपनी टीम के साथ, मंत्रिमंडल की टीम के साथ, हालाँकि उनके मंत्रिमंडल में अभी केवल एक ही सज्जन है, मुकेश अग्निहोत्री, जो डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं, और भी कुछ विधायक उनके साथ आए थे, सब लोग Rahul Gandhi की पदयात्रा में राजस्थान में शामिल हुए थे। तो इसके आधार पर भारतीय जनता पार्टी के नेता, प्रवक्ता और बड़े-बड़े ओहदेदार ये बात अगर कह रहे हैं तो इस पर सोचने की बात है। लेकिन दोस्तों, हम अपनी बात कहें या अपनी एक व्याख्या पेश करें, इसके पहले मंत्री जी ने क्या लिखा है ये मैं आपको सुनाना चाहता हूं। इसको ध्यान से सुनिए और हम कोशिश करेंगे कि आपके हमारे स्क्रीन पर भी ये दिखाई पड़े। डॉक्टर मनसुख मांडविया, अति आवश्यक, दिनांक 20 दिसंबर 2022। माननीय श्री Rahul Gandhi जी नमस्कार। मैं आपके स्वस्थ एवं सकुशल होने की मंगल कामना करता हूं। कृपया इस पत्र के साथ संलग्न राजस्थान राज्य के माननीय संसद सदस्य श्री पीपी चौधरी, श्री निहाल चंद्र एवं श्री देवजी पटेल द्वारा लिखे गए दिनांक 20 दिसंबर 2022 के पत्र का संदर्भ लें, जिसमें माननीय संसद सदस्यों ने राजस्थान में चल रही bharat jodo yatra से फैल रही COVID महामारी के संबंध में अपनी चिंता व्यक्त की है और COVID से राजस्थान और देश को बचाने के संदर्भ में निम्नलिखित दो महत्वपूर्ण बिंदुओं पर अनुरोध किया है। पहला अनुरोध, राजस्थान में चल रही bharat jodo yatra में COVID गाइडलाइन गाइडलाइंस का सख्ती से पालन हो, मास्क व सैनिटाइजर का उपयोग कराया जाए एवं सिर्फ COVID के प्रति वैक्सीनेटेड लोग ही इस यात्रा में हिस्सा लें। यह सुनिश्चित किया जाए यात्रा में जुड़ने के पूर्व एवं पश्चात यात्रियों को आइसोलेट किया जाए। अगर दूसरा है, अगर उपरोक्त COVID प्रोटोकॉल का पालन करना संभव नहीं हो तो पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी की स्थिति को ध्यान में रखते हुए एवं COVID महामारी से देश को बचाने के लिए bharat jodo yatra को देश हित में स्थगित करने का अनुरोध है। अतः आपसे प्रार्थना है कि माननीय संसद सदस्यों से के अनुरोध को ध्यान में रखते हुए उक्त बिंदुओं पर शीघ्र ही कार्रवाई करने की अनुशंसा करता हूं। धन्यवाद। आपका डॉक्टर मनसुख मांडविया। अब मेरा यह कहना है कि इस पत्र को अगर देखें तो इस पत्र में यह कहा गया है कि राजस्थान में चल रही bharat jodo yatra से फैल रही COVID महामारी आखिर वैज्ञानिक स्तर पर, चिकित्सा के स्तर पर, विशेषज्ञों के स्तर पर क्या इस बात की पड़ताल करा ली गई है कि Rahul Gandhi की पदयात्रा से राजस्थान में COVID महामारी फैल रही है। ये बहुत बड़ा वाक्य है, बहुत बड़े बड़े शब्द इससे इसमें इस्तेमाल किए गए हैं कि COVID महामारी के फैलने के बारे में कहा गया है पदयात्रा से। तो क्या तीन सांसदों के कहने पर और बाई चांस या संजोगवश वो सत्ताधारी दल से अगर जुड़े हों या या कम से कम Congress से के विरोधी हों, तो ऐसे नेताओं के कहने पर क्या ये नतीजा निकाला जा सकता है? क्या ये विशेषज्ञ राय इसको, इसे कही जा सकती है? ये एक बड़ा प्रश्न है जो इस पत्र से उभर कर आता है। और दूसरी बात कि माननीय मंत्री जी हेल्थ मिनिस्ट्री के प्रभारी हैं, उनके पास पूरा हेल्थ का इंफ्रास्ट्रक्चर है देश का, विशेषज्ञ हैं, वे जांच पड़ताल करा सकते थे एक, एक विशेषज्ञ टीम भेजकर। इस पत्र को सार्वजनिक स्तर पर जो जारी हो गया है, अब तो सबके सामने है क्योंकि न्यूज एजेंसीज ने जारी कर दिया है, तो ये पत्र के सार्वजनिक होने से पहले क्या ये बेहतर नहीं होता कि एक विशेषज्ञ टीम जो है जा करके वहां जांच पड़ताल करती पदयात्रा में, कम से कम एक सैंपल सर्वे ही करा लेती, सैंपल जांच ही करा लेती, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं। तो मुझे लगता है कि ये राजनीतिक रूप से एक तरह का इसमें आग्रह पूर्वाग्रह झलकता है, इसमें कोई दो राय नहीं है, क्योंकि ऐसा कोई प्रोटोकॉल मेंटेन करने का सुझाव हाल के गुजरात या हिमाचल चुनाव के दौरान तो हमने, आपने, किसी ने भी नहीं न सुना और न देखा। अगर मान लीजिए कि एक मुख्यमंत्री हिमाचल प्रदेश के इस पदयात्रा में जो कुछ देर के लिए शामिल हुए और वो जांच पड़ताल में इन्फेक्टेड पाए गए, संक्रमित पाए गए, लेकिन उनको कोई लक्षण नहीं है, ऐसा अखबारों में, मीडिया में रिपोर्ट्स हैं। किसी और को संक्रमण हुआ है या नहीं हुआ है इसके बारे में कोई पड़ताल नहीं है, कोई जांच नहीं है, तो कैसे ये मान लिया जाए कि पदयात्रा के जरिए ही वो इन्फेक्ट हुए? हो सकता है कि वो शपथ ग्रहण से पहले और शपथ ग्रहण के बाद लगातार लोगों से मिलजुल रहे हैं हिमाचल में या दिल्ली में भी मिलजुल रहे हैं, कौन जाने कहां से संक्रमण आया। तो ऐसे में सिर्फ पदयात्रा पर तोहमत लगा देना, मुझे लगता है कि यह भी एक राजनीतिक दुर्भावना है और राजनीतिक दुर्भावना का इसमें निश्चित रूप से संकेत मिलता है। तीसरी बात कि ये जो सारा का सारा ये प्रकरण है, इस प्रकरण में बार-बार इस बात का हवाला दिया जा रहा है कि प्रोटोकॉल का पालन हो, लेकिन इसी सरकार ने एयरपोर्ट से लेकर रेलवे स्टेशन, भीड़ भरे बाजार से लेकर के प्रदर्शनों तक, जुलूसों तक, किसी भी तरह के प्रोटोकॉल के पालन का आदेश जो है स्थगित कर रखा है। हवाई जहाज में भी मास्क पहनने पर अब एक जो पहले था कि आप अति आवश्यक था कि आप हवाई जहाज में तभी बैठेंगे, एयरपोर्ट पर तभी जाएंगे जब आप मास्क लगाकर चल रहे हों, लेकिन अब वहां भी ये अनिवार्यता नहीं है। किसी भी सार्वजनिक स्थल पर, चाहे वो रेलवे स्टेशन हो, एयरपोर्ट हो या कहीं भी, कहीं भी आप देखेंगे कि आज, आज की तारीख में सैनिटाइजर भी नहीं रखे जा रहे हैं। ये अलग बात है कि जो बहुत सारे, अ, लोग हैं व्यक्तिगत स्तर पर वो लेकर चलते हैं। अब जैसे मैं तो हमेशा अपनी पॉकेट में कहीं ना कहीं रख के चलता हूं एक सैनिटाइजर, मास्क भी लेकर चलता हूं, भीड़ में चलता हूं और या एयरपोर्ट पर भी जाता हूं, रेलवे स्टेशन जाता हूं, किसी को रिसीव करने जाता हूं जहां बहुत भीड़ है, हम तो लेके जाते हैं। हमारे जैसे असंख्य लोग ऐसे हैं जो ऐसा करते होंगे, लेकिन स्वयं मिनिस्ट्री की तरफ से, सरकार की तरफ से इस, इस तरह की कोई सख्ती नहीं है। तो आखिर क्या वजह है कि Rahul Gandhi की पदयात्रा जब साउथ में थी तब तक कोई परवाह नहीं थी कि कहां किसको क्या हो रहा है, लेकिन जैसे ही वो राजस्थान में घुसी, जहां भारतीय जनता पार्टी और Congress के बीच जोरदार टक्कर होनी है और ज्यादा वक्त नहीं है, 2023 में भी हो, ही में होनी है, वहां असेंबली इलेक्शन है, तो राजस्थान को ये मुद्दा बना दिया गया। हमारी जानकारी के हिसाब से Rahul Gandhi की पदयात्रा अब राजस्थान से बाहर हो गई है, अब वो हरियाणा में दाखिल हो गई है, दिल्ली पहुंचने वाली है कुछ दिन में। तो ये जब दौर चल रहा है, जब वो केंद्र की तरफ आ रहे हैं, इसके बाद वो फिर दूसरे हलकों में जाएंगे और अंत में कश्मीर में जाएंगे। तो क्या Rahul Gandhi की पदयात्रा को लेकर क्या सरकारी स्तर पर सत्ताधारी दल का अप्रोच और रवैया कुछ ज्यादा बदल रहा है, सख्त हो रहा है? क्या वजह है? हम सरकार की मंशा पर सवाल नहीं उठा रहे हैं, हम तो केवल ये सवाल उठा रहे हैं कि प्रोटोकॉल अगर अन्य जगहों पर नहीं है तो केवल पदयात्रा के लिए ही प्रोटोकॉल, और यहां तक कि स्थगित करने का सुझाव, और वो भी किसी विशेषज्ञ टीम के आधार पर नहीं। कोई अगर एक्सपर्ट कमेटी होती जो कोरोना के मामलों की जानकारी जिसके पास है, वैज्ञानिक जिसके पास जानकारी है, अगर उस आधार पर यह सिफारिश आई होती तो इसको मुझे लगता है कि ज्यादा लोग स्वागत करते, मैं तो करता ही। लेकिन मेंबर ऑफ पार्लियामेंट वे बहुत समझदार हैं, बहुत प्रौढ़ हैं, उनको हमारा सलाम है, वे जनता के प्रतिनिधि हैं, लेकिन वो कोरोना के भी विशेषज्ञ होंगे ये कैसे कोई मान सकता है?
ये नहीं माना जा सकता है ना। तो ऐसी स्थिति में मुझे लगता है कि मांडविया साहब को अपनी मिनिस्ट्री के जरिए ये काम कराना चाहिए था और उसकी सिफारिश की रोशनी में फिर वो अगर सुझाव देते कि Rahul Gandhi को अपनी पदयात्रा स्थगित कर देनी चाहिए तो ये एक तर्क होता, एक लॉजिक होता और इसको लोग गंभीरतापूर्वक लेते। लेकिन अभी जो है इस तरह की जो सिफारिश या सुझाव जो आ रहा है वो राजनीति से प्रेरित लग रहा है, इसमें कोई दो राय नहीं। तो एक तो बात मैं ये कहना चाहता था। और बिल्कुल आखिर में दोस्तों, हम सब जानते हैं कि चीन वहां पर कोरोना को लेकर covid 19 के आ, आ, इस हाल के दिनों में वहां केसेस काफ़ी आई हैं, तो उसको लेकर भी आ, शायद मंत्री जी चिंतित हों कि भाई एक देश में है तो कहीं यहाँ भारत में ज़्यादा उसका फैलाव ना हो जाए। मैं नहीं जानता क्योंकि इस चिट्ठी में इसका कोई जिक्र नहीं है, लेकिन उसके लिए ज़रूरी ये नहीं है कि अपने देश में कोई सार्वजनिक स्तर पर काम हो रहा हो, प्रदर्शन हो रहा हो, कहीं कोई मार्च हो रहा हो तो उस पर प्रतिबंध लगाया जाए। इसके लिए ज़रूरी है कि चीन से भारत में जो आवागमन है अगर है इस समय तो उस पर प्रतिबंध लगाया जाए और साथ में जो जरूरी आवागमन चीन से होने वाला है या हो रहा है, खासकर व्यापार के क्षेत्र में, डिप्लोमेसी के क्षेत्र में या व्यक्तिगत स्तर पर भी, उस पर पाबंदी लगाने की मुझे नहीं लगता कि ज़रूरत है। जितना हमने समझा है, पढ़ा है, उसके लिए ज़रूरी है कि आने जाने वाले लोगों की एयरपोर्ट पर ही सख्त जांच हो और दोनों एयरपोर्ट पर जांच हो, यानी दाखिल होने से पहले और उतरने से पहले। तो ये ज़रूरी है। कोरोना को लेकर आतंकित होना मुझे लगता है आज के दौर में दुनिया इसको अफोर्ड नहीं कर सकती है, क्योंकि महामारी आती है जाती है। अगर आप सब कुछ छोड़ देंगे तो विकास का पहिया थम जाएगा, प्रगति जो है रुक जाएगी। इसलिए कोरोना से जूझते हुए कोरोना का मुकाबला किया जा सकता है। और गौरतलब है दोस्तों कि अपने देश में जो हेल्थ मिनिस्ट्री की अपनी जो रिपोर्ट है कोरोना को लेकर, वो ये कल तक की रिपोर्ट है जब जो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूं। पूरे भारत में नई केसेस सिर्फ 112 हैं। इतने विशाल देश में जहां एक अरब चालीस करोड़ के आसपास आबादी है, सिर्फ 112 नई केसेज हैं और जो एक्टिव केसेस टोटल हैं, टोटल अब तक की हाल के दिनों में जो 20 दिसंबर 2022 तक यानी मंगलवार तक रिकॉर्ड हैं, वो 3490 हैं पूरे देश में। तो एक अरब चालीस करोड़ के आसपास की आबादी वाले मुल्क में ये संख्या इतनी कम है कि जिसके आधार पर देश में या देश के किसी भी प्रदेश में कोरोना को लेकर इस तरह की स्थिति पैदा करने की मुझे नहीं लगता कि कोई ज़रूरत है। और वैज्ञानिकों से इस पर सलाह ली जानी चाहिए, नेताओं को इस पर कम बोलना चाहिए, टेलीविज़न चैनलों पर भी इस पर हाँ हाँ झाँव झाँव नहीं होना चाहिए, क्योंकि इससे जनता में अनावश्यक दहशत फैलती है।
एक तो ये बात जरूर मैं दर्ज करना चाहता था। और चलते चलते दोस्तों, हमारा ये कहना है कि ये जो स्थितियां अभी हैं, अपने देश में कई राज्यों में चुनाव होने वाले हैं। अब जैसे उदाहरण के तौर पे मैं बताऊं, कुछ ही महीने बाद, फरवरी महीने में, दो महीने बाद त्रिपुरा में, मेघालय में, नागालैंड में चुनाव हो रहा है। कश्मीर का चुनाव स्थगित अभी बाकी है और जम्मू कश्मीर के बारे में मेरी जो जानकारी है कि सरकार ने काफ़ी तैयारी कर ली है, तो कहीं वहां भी चुनाव हो जाए। तो कहीं ऐसा तो नहीं कि कोरोना के एक तरह से कोरोना का भय दिखाकर एक माहौल राजनीतिक स्तर पर बनाया जा रहा है ताकि लोगों का आवागमन कम हो जाए, रैलियां कम हो जाएं, धरना प्रदर्शन कम हो जाएं और विरोध प्रदर्शन ना हो, लोग एक दूसरे से मिलें कम, कहीं ये तो स्थिति नहीं है। फिर उसके बाद हम देख रहे हैं कि कर्नाटक में मई का मई में चुनाव है 2023 में, इसके बाद नवंबर दिसंबर में फिर राजस्थान, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश की बारी आएगी। तो ये एक एक खतरा यह है कि भविष्य के होने वाले चुनाव में जहां पर ज़्यादा स्टेक है BJP का और Congress पार्टी का और दूसरी अन्य पार्टियों का, कहीं लोगों के आवागमन को, लोगों के बीच के संवाद को कम कम करने के लिए तो ये सब चीज़ें शुरुआत नहीं की जा रही हैं। तो इन कुछ टिप्पणियों के साथ मैं आज की चर्चा का यहीं समापन करता हूं। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।